Hello everyone, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे और स्टडी बहुत ही बहुत अच्छी चल रही होगी। और अभी जैसे कि आप लोगों को पता ही है, समय कम है, पर ये माइंड को जाने नहीं देना इंडिकेशन कि समय कम है, ठीक है। आपको अच्छा पॉजिटिव सोचना है, भले ही एग्जाम के कम समय हो। अगर आप ये सोचोगे कम समय है, क्या करें क्या ना करें, तो यही चीज़ें आपके लिए माइंड में इतना बड़ा क्रिएशन क्रिएट कर देगा, तो आपको ये लगने लगेगा कि यार क्या कर पाएंगे हम, इतने समय में कुछ नहीं हो पाएगा। लेकिन आप ये कहीं ना कहीं भूल जाते हैं कि इतने समय में बहुत कुछ किया जा सकता है अगर आप करना चाहें। लेकिन उसके लिए एक पॉजिटिव माइंडसेट आपको लेके आना पड़ेगा और आपको और किसी के लिए ना सही, अपने लिए तो पॉजिटिव जरूर सोचना पड़ेगा। एग्जाम के एक एक सेकंड तक आपको अपने बारे में अच्छा सोचना पड़ेगा, एग्जाम के बारे में, वही सारी बातें। मानसिंह कुछ डाउट पूछ रहे हैं, इनसे बात कर लेते हैं। मानसिंह आगे क्या लिखा हुआ है?
हेलो।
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 हेलो, सुन पा रहे हैं आप?
हेलो।
कैसे हैं आप?
हाँ हाँ, सुन पा रहा हूँ।
कैसे हैं आप?
अच्छा हूँ सर। पिछले बार आपसे बात हुआ था, तो मैंने वैसे ही मतलब मॉक टेस्ट दिया तो स्कोर बढ़ा।
जी।
पिछले बार मेरा स्कोर 133 आया था।
बहुत बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, वेरी गुड।
और फर्स्ट टाइम वो उतना आया था मेरा। और जो आपने बताया ना वैसे फॉलो किया ना, मेरे बहुत खुशी हो रहा था कि परिवर्तन मतलब चेंज।
बहुत अच्छा। आपसे ज्यादा मानसिंह, आप लोगों से ज्यादा खुशी मुझे होती है कि आप लोगों के मार्क्स इंप्रूव हो रहे हैं। सच बताऊं, आप लोगों को तो होती ही होगी आपके मार्क्स इंप्रूव हो रहे हैं, लेकिन आपसे ज्यादा मुझे होती है आप लोगों के मार्क्स देख देख कर कि आप ग्रो कर रहे हैं, आप इंप्रूव कर रहे हैं।
हाँ।
मुझे बहुत अच्छा लगता है।
मैं मतलब बहुत ज्यादा इम्प्रूव हुआ क्योंकि पहली बार इतना स्कोर हुआ तो थोड़ा सा कॉन्फिडेंस बढ़ा कि सही में स्कोर आ सकता है ऐसे करके।
मानसिंह देखो, आप इस बात को जरूर आपको मानना चाहिए कि आजकल पढ़ सब रहे हैं, सिलेबस भी सब लोग कर रहे हैं, तैयारी सब लोग कर रहे हैं, लेकिन अगर हमारे साथ कोई सीनियर रहता है और हमारे साथ एक डायरेक्शन रहती है और हम शायद जल्दी उस चीज़ तक पहुंच पाते हैं, और हम अगर एक सही गाइडेंस के साथ आगे अपनी प्रिपरेशन करते हैं तो वो बहुत बेनिफिशियल होता है। क्योंकि अगर हम खुद से चीज़ें करते रहते हैं तो शायद हमारे मन में बहुत सारे डाउट रहते हैं। जैसे आज कभी कुछ साल पहले मेरे मन में बहुत सारे डाउट रहते थे, जैसे आप लोगों के अभी डाउट हैं बहुत सारे कि सर कैसे इम्प्रूव करें, मार्क्स कैसे बढ़ेंगे, इंग्लिश कैसे इम्प्रूव करें, वोकैब कैसे इम्प्रूव करें, ये सब चीज़ें।
हाँ, और
तो अभी आज का क्या डाउट है आपका मानसिंह?
ये डाउट है कि जैसे कि मैं मतलब अभी भी जो आपने बताया नहीं था मॉक टेस्ट मतलब टाइम का टाइम मैनेजमेंट करना है मतलब ऐसे करके।
हाँ
तो जब मैं मॉक टेस्ट देता हूँ ना तो कई बार क्या होता है मतलब वो टाइम गणित के लिए लास्ट में मैं गणित के देता हूँ तो कम पड़ जाता है और मतलब इंग्लिश सेक्शन में ज्यादा चला जाता है, मतलब टाइम अप डाउन हो जाता है, इस वजह से पूरा क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं कर पाता।
तो क्या क्या करूँ ऐसे मतलब?
देखो मामले क्या है कि हर मॉक की क्वालिटी अलग होगी और आपका कंपैरिजन आपकी स्टडी से होगा। माना जैसे मान लिया आज का मॉक आपने लगाया, उसमें आपके मार्क्स पहले से कम हुए, तो यानी ऐसा हो सकता है कि शायद उसका उस टाइम आपने पता नहीं किस माइंडसेट के साथ परफॉर्म किया हो।
हाँ, पहले से कम है।
कई बार ऐसा भी तो होता है ना। एक चीज ये भी डिपेंड करती है कि भाई मॉक टेस्ट पे भी डिपेंड करता है कि मॉक टेस्ट का लेवल हाई तो नहीं था, शायद आपका लेवल उतना भी ना हुआ हो।
हाँ।
कई बार ऐसा होता है ना, कुछ थोड़े डिफिकल्ट क्वेश्चन भी सेट हो जाते हैं मॉक टेस्ट में, तो वहां से भी चीजें अप एंड डाउन हो जाती हैं। देखो एक चीज मैटर नहीं करती मॉक टेस्ट में मार्क्स ऊपर नीचे होने का, दो दो तीन चीजें मैटर करती है। एक तो ये कि आपके मतलब मॉक टेस्ट किस लेवल का है वैसा, दूसरा आपकी तैयारी किस लेवल की है, आप मतलब कहाँ तक पहुंच चुके हैं, आप कितना जानते हैं उस बारे में, आपको नॉलेज कितना है, उस पर भी डिपेंड करता है।
हम्म, हाँ।
दूसरा आप किस तरीके से परफॉर्म करते हैं, आपके अंदर कमियां क्या हैं।
हम्म।
ऐसा भी तो हो सकता है ना कि भाई आपने मैथ सेक्शन में ज़्यादा समय लगा दिया, शायद आपकी कैलकुलेशन वीक हो, या ऐसा हो सकता है कि <clears throat> अभी आप इतनी अच्छी अप्रोच ना आपके पास हो, इतने अच्छे कंसेप्ट आपके पास ना हो कि आप उनको कम समय में कर पाएँ क्वेश्चनों को, आप शायद लॉन्ग मेथड यूज कर रहे हो, ऐसा हो सकता है।
हाँ हाँ। हम्म।
फिर दूसरी बात ये भी हो सकता है कि शायद आप इंग्लिश में अभी अच्छे ना हो, आपकी इंग्लिश इंप्रूव ना हो रही हो, आप शायद क्लोज टेस्ट कम मतलब कंप्रीहेंशन पार्ट अच्छे से ना कर पा रहे हो।
हम्म।
बहुत सारी चीजें डिपेंड करती हैं।
मतलब वो रीडिंग में टाइम,
तो एनालिसिस का मीनिंग यही होता है। देखो मैं आपकी जेन्युइन हेल्प कब कर सकता हूँ, जब आप मुझे एनालिसिस करके ये बताएंगे कि सर इस पार्ट में प्रॉब्लम आ रही है, तो मैं शायद आप लोगों की जेन्युइन हेल्प कर पाऊंगा।
मतलब इंग्लिश में इंग्लिश इंग्लिश में ज्यादा आ रहा है, मतलब पढ़ने में मतलब टाइम ज्यादा ले रहा है, मतलब वो मैं उसको अटेम्प्ट करने में 12 मिनट तक भी चला जाता है, कभी कभी 13 मिनट तक, मतलब उसको टाइम चला जाता है, तो वो बाकी रीजनिंग और गणित के लिए टाइम कम पड़ जाता
इंग्लिश में, इंग्लिश में, इंग्लिश में बोल रहे हो?
है। हाँ, इंग्लिश में मतलब ना अटेम्प्ट तो पूरा 25 क्वेश्चन करता हूँ, लेकिन वही उसमें टाइम ज्यादा ले लेता है, 12 या 13 मिनट भी कभी कभी चला जाता है, तो टाइम उधर कम।
देखो अभी भी देखो आपको, सुनो मेरी बात सुन लो। जैसा कि अभी एग्जाम है, आप सभी को पता है कि ssc 2023 एग्जाम होने वाला है जस्ट जुलाई में, ठीक है।
हाँ हाँ।
अभी भी अगर किसी के भी मतलब फुल मॉक टेस्ट में किसी भी सेक्शन में अगर मार्क्स कम आ रहे हैं ना, तो आप उसके अलग से सेक्शनल मॉक लगाओ, 2 या 3 4 जितना आप लगा सकते हो उतना अलग से लगाओ।
हाँ हाँ। हाँ
देखो मैं क्या करना है कि चीजों को पहले से इम्प्रूव करना है। देखो करने का तरीका होता है, जैसे मैथ ही है। अब मैं बैठ के आराम से सोच रहा हूँ कि यार 23 की गुणा मुझे 8 से करनी है, 8 3 24, 4 2।
हाँ।
देखो एक लेजीनेस बिल्कुल नहीं होनी चाहिए चीजों को करने में। एक तो हुआ कि मैं आराम से बैठ के उसको कर रहा हूँ आराम से बिल्कुल, एक होता है तेजी में करना, तेजी में करना।
हाँ हाँ। हम्म।
तो ये एक हैबिट, एक आदत बन जाती है हमारी। कई बार हमारी आदत है आराम आराम से करने की होती है और शायद वही आदत हम मॉक टेस्ट में फॉलो करते हैं, तो हमें नहीं उतना परफॉर्म कर पाते। तो एक तो तेजी में आपको करने की हैबिट बनानी है कि चीजों को तेजी में करना है।
देखो मैं जब कैलकुलेशन करता था तो मैं क्या करता था, सेट कर लिया करता था टाइमिंग की।
हुँ।
ये मैटर नहीं करता कि आपको एडिशन आता है, मैटर ये करता है कि आप एक मिनट में कितना ऐड कर सकते हो, कितने क्वेश्चन आप ऐड कर सकते हो। देखो चीजें सबको आती है। हाँ, मैं सभी एस्पिरेंट को बोल रहा हूँ जो अभी जस्ट मुझे सुन रहे हैं, मैं सबको ये बोल रहा हूँ कि चीजें सबको आती हैं, मैं ये नहीं कहता किसी को नहीं आता। सिलेबस आज 98% स्टूडेंट कंप्लीट करके बैठे हुए हैं। देखो सिलेबस करना, चीजों को सीख लेना अलग बात है, परफॉर्म करना अलग बात है। मानोगे इस बात को, ये आपने फील किया होगा, बहुत लोगों के सिलेबस Complete है लेकिन मार्क्स फिर भी नहीं आ रहे, हम उतना अच्छा परफॉर्म ही नहीं कर पा रहे हैं मॉक टेस्ट में।
Yes, yes. हाँ, हाँ।
और यही सेम सिचुएशन हमारे साथ एग्जाम में होती है।
मेरा भी ये सिलेबस कंप्लीट हो चुका है।
तो सारा खेल टाइम मैनेजमेंट है।
मेरा भी सिलेबस
हमें क्या करना है कि एक तो टाइम मैनेज करना आना चाहिए, दूसरा हमें टाइम के अकॉर्डिंग चीज़ों को हैबिट बनानी पड़ेगी, टाइम के अकॉर्डिंग काम करने की आदत बनानी पड़ेगी। हमने क्या किया है कि मान लिया हम 50 क्वेश्चन लगाने बैठे, 20 क्वेश्चन लगाने बैठे, तो वहाँ पे टाइम बाउंड कंडीशन नहीं थी, हमने उनको आराम से किया, तसल्ली से बैठ के किया। लेकिन एग्जाम में ये चीज़ नहीं चलेगी। एग्जाम में आपको टाइम के अकॉर्डिंग चीज़ें करनी है। ऐसा नहीं है जिन एस्पिरेंट का सिलेक्शन नहीं होता है उनको चीज़ें नहीं आती थी, चीज़ें उन्हें भी आती थी, पर वो कहीं ना कहीं टाइम के अकॉर्डिंग परफॉर्म नहीं कर पाए। बस सिर्फ एक छोटी सी वजह, ऐसा नहीं है कि वो सिलेक्शन के लायक नहीं है, नहीं, वो भी सिलेक्शन के लायक है, पर वो नहीं कर पाए टाइम मैनेज। बस अगर उनको भी 1 घंटे की बजाय 1.5 घंटा दे दिया जाता, वो भी क्वेश्चन करके आते। आज खेल ही समय का है, चीजें आना मैटर ही नहीं करता, चीजें आने के बाद आप कितना जल्दी कर पाते हो ये मैटर करता है। सारा खेल टाइम का है, क्योंकि हमें टाइम के अकॉर्डिंग खेलना। और मैं हमेशा कहता हूँ कि अगर आप बिगिनर भी हैं, अभी से आप 2024 को भी टारगेट कर रहे हैं, तो आप लोग एकदम से फुल मॉक मत लगाइए। देखो स्टेप होता है चीज़ों को सीखने का, पहले आप जाइए chapter wise mock test, chapter wise से आपको हैबिट बनेगी। यानी मैं आपको कहने लगूं कि आप एकदम से सचिन तेंदुलकर बन जाओ, नहीं बन सकते। आप फील्ड में एकदम से नहीं उतर सकते। फील्ड से पहले बैकग्राउंड स्टडी करनी पड़ती है, बहुत सारी चीज़ों को समझना पड़ता है, सीखना पड़ता है, तब आप फील्ड में उतरते हो। और फील्ड आपका मॉक टेस्ट है, मॉक टेस्ट में आप तब परफॉर्म करोगे जब आपने बैकग्राउंड स्टडी अच्छे से करी होगी, यानी छोटी छोटी चीज़ों पे काम किया होगा, जैसे कैलकुलेशन हो गया, आपको औरों से तेज आपका अपनी कैलकुलेशन करनी है तो आपको टाइम के अकॉर्डिंग करनी चाहिए ऐसा। दूसरा, अगर मान लिया आपने कैलकुलेशन पे भी काम कर लिया, आपको वोकेबलरी पे फोकस करना चाहिए, आपको कंप्रीहेंशन पार्ट को इम्प्रूव करना चाहिए, आपको रीडिंग अच्छे से।
हुँ।
देखो मैं हमेशा एक बात मानता हूँ, जब भी आपके कुछ समझ ना आए ना, और जब आपको लगे कि मेरा लेवल डाउन हो रहा है, तो आप अपने आप से क्वेश्चन ये क्या करो कि मेरा ही सिलेक्शन क्यों होगा, ऐसा मेरे में क्या है जो औरों से अलग है। आपको खुद आंसर मिल जाएगा कि नहीं, मैं अभी उतनी मेहनत कर ही नहीं रहा हूँ जो मेरा सिलेक्शन हो।
मानोगे?
हाँ, हाँ, सही बात।
तो आपको ये चीजें आगे पुशअप करेगी, आपको आगे बढ़ाएंगी ये बातें कि नहीं यार मुझे औरों से अलग करना है। अब देखो कैलकुलेशन सब करते हैं, एनालिसिस नाम सबने सुना हुआ कि मॉक एनालिसिस करना चाहिए, लेकिन मैं आज भी गारंटी के साथ कहता हूँ कि जिनके मार्क्स 120, 130, 90 पर अटक जाते हैं ना आके, वो अब भी एनालिसिस सही से नहीं कर रहे हैं। मैं ज्यादा नहीं कहता आपको, अगर आपने 20 मॉक टेस्ट का एनालिसिस भी अच्छे से कर लिया ना, मैं गारंटी से कहता हूँ अगर आपके मार्क्स इंप्रूव ना हो तो कहना, लेकिन वो 20 मॉक टेस्ट पे आपको समय देना पड़ेगा। हम लोग क्या सोचने लगते हैं कि सर हमने मॉक टेस्ट लगाया और हमें तो 1.5 घंटा एनालिसिस में लग गया। तो भाई लगाओ, 1.5 घंटा लगेगा भाई। आप 1.5 घंटा एनालिसिस पूरे मॉक टेस्ट की बात करो, मैं 1.5 घंटा ओनली एक पैसेज को देता था, 1 घंटा एक पैसेज को, वो 1-1.5 घंटा वेस्ट नहीं जाता था। वो 1-1.5 घंटा आपको इतना कुछ सिखा के जाएगा कि आपको अंदाजा भी नहीं लगेगा। लेकिन सीखने वाले के लिए एक होता है चीजों को टाइम के अकॉर्डिंग करना, एक होता है चीजों को समझ समझ कर करना। देखो एग्जामिनर हर बार हमारे साथ लैंग्वेज का खेल खेल रहा है, वही परसेंटेज का चैप्टर से क्वेश्चन पूछेगा, लैंग्वेज घुमाएगा, वही प्रॉफिट एंड लॉस से क्वेश्चन पूछेगा, लैंग्वेज घुमाएगा, लैंग्वेज घूमी हम घूम गए। वजह क्या है? बहुत लोग सिलेबस करते हुए जल्दबाजी करते हैं, सिलेबस कर लेंगे, ये सोचेंगे कि 6 महीने का सिलेबस 1 महीने में कंप्लीट कर लें। बहुत लोग मेरे से भी क्वेश्चन ये करते हैं कि सर कोई ऐसा सिलेबस बताओ जो सर 6 महीने में कंप्लीट हो जाए। भाई आप 1 साल का खाना 6 महीने में खाओगे तो पेट में गैस भी बनेगी, बदहजमी भी होगी और बहुत सारे इश्यूज भी हो सकते हैं। जिस चीज को जितना समय चाहिए उतना आपको प्रॉपर टाइम देना ही पड़ेगा। नो have any चारा, क्या करेगा बेचारा, फिर वो बाद में आके फिर किसी से पूछता फिरेगा सर मेरे 60 मार्क्स आ रहे हैं, मेरे 80 मार्क्स आ रहे हैं। भाई आएंगे क्योंकि आपने सिलेबस अच्छे से नहीं किया, आपने जल्दबाजी में सिलेबस किया। बहुत लोग पूछते हैं सर 1.5 घंटा लग रहा है अभी इस क्वेश्चन को करने में। भाई स्टार्टिंग फेज है, लगेगा 1.5 घंटा, लगाओ 1.5 घंटा अगर लग रहा है तो। भाई देखो मैं आपके साथ जेन्युइन बात करूंगा, मैं ऐसी कोई कोरी कल्पना आपके सामने नहीं करूंगा कि भाई मैं कहने लगूं नहीं 2 महीने में Cgl क्रैक किया जा सकता है। बकवास है सब। आप खुद प्रिपरेशन कर रहे हो, आप मुझे आंसर दो, बताओ किया जा सकता है क्या?
मेरे को तो नहीं लगता है। अब करने वाले करते हैं उसको पता नहीं है, लेकिन मैं तो शायद ही कर पाऊंगा, क्योंकि मुझे एक साल से भी ज्यादा समय लग गया है मतलब तैयारी करते।
और आप ये बिल्कुल मत सोचो कि जो फीलिंग्स आपके साथ क्रिएट हो रही है, जो आपको महसूस हो रहा है, ये और किसी को नहीं हो रहा। नहीं, ये हर उस एस्पिरेंट को हो रहा है जो तैयारी कर रहा है।
समझ रहे हो? जो आज डाउट्स आपके मन में है ना, ये हर उस एस्पिरेंट के मन में है जो प्रिपरेशन में है। तो कभी ये सोच के भी मत किया करो तैयार, मतलब ये भी मत सोचा करो कि शायद इतनी समस्याएं मेरे साथ आ रही हैं और के साथ नहीं आ रही होगी, और के अच्छी मजे में कट रही है, और के अच्छे मार्क्स आ रहे हैं, ऐसा नहीं है। अगर आज किसी के अच्छे मार्क्स आ भी रहे हैं ना, तो वो भी एक आपके स्टेप से ही गुजरा है। जैसे आज आप लोग गुजर रहे हो, जैसे आज आपको नहीं पता है मार्क्स कैसे इंप्रूव होंगे, जैसे आज आपको नहीं पता इंग्लिश कैसे इंप्रूव होगी, समझे?
जैसे आज मॉक टेस्ट जैसे आज मॉक टेस्ट मेरा मतलब बहुत नीचे चला गया, 89 आया।
ऐसा बिल्कुल नहीं है।
और उससे पहले मॉक टेस्ट में 120 आया था, 116 आया था, ऐसे मतलब आ रहा था। अचानक से नीचे उतर गया आज मॉक में।
एक तो मेरी बात सुन लो सभी लोग, मैंने बोला है जहाँ पे आप स्टडी करते हैं, और मैं जब भी मॉक टेस्ट अल्टरनेट डेज पे सेंड करता हूँ, मैं उसमें क्या लिखता हूँ, no focus on marks, only focus on improvement. लेकिन आप लोग ये बात नहीं समझते, इस बात में बहुत बड़ा राज छिपा हुआ है। अगर आप फोकस मार्क्स पे करोगे ना, आप इम्प्रूवमेंट कर ही नहीं पाओगे कभी। लेकिन आप अगर इम्प्रूवमेंट पे फोकस करोगे ना, मार्क्स ग्रेजुअली इंप्रूव होंगे, अपने आप इंप्रूव होंगे। कोई आप ये देखो, आप नॉर्मल एक एग्जाम्पल लो, जैसे मान लें हम लोग गेहूं बोते हैं, खेत में गेहूं बोते हैं।
हाँ,
गेहूं बोने में हम किस उद्देश्य से गेहूं बोते हैं ये बताओ, कि हमें गेहूं मिलेंगे, है ना।
हम्म।
मेन पर्पस तो गेहूं बोना क्या होता है कि हमें गेहूं मिलेंगे, लेकिन उसके साथ भूसा फ्री मिलता है,
यस। यस।
मिलता है।
मिलता है।
फोकस कहाँ था हमारा, भूस पे फोकस था या गेहूं पे फोकस था?
ये हो गया।
गेहूं पे फोकस था ना। हमने किस किस फोकस के साथ फसल बोई कि हमें गेहूं मिलेंगे, हमने ये सोचकर मतलब फसल को बोया, लेकिन भूस भी साथ में मिला उसका हमें, जिसको जानवर खाते हैं, ठीक है। ऐसे ही अगर आप इम्प्रूवमेंट पे फोकस करोगे ना, तो मार्क्स ऑटोमेटिक बढ़ेंगे।
हम्म।
लेकिन हम उल्टा करते हैं, हम लोग फोकस ही मार्क्स पे करते हैं, इसलिए हम डिमोटिवेट होते हैं।
हम्म।
और जब डिमोटिवेट होगे ना, मैं गारंटीड कहता हूँ आपकी स्टडी डाउन होगी। अगर पहले से आपके 80 मार्क्स आ रहे होंगे ना, 60-70 चले जाएं।
हम्म।
आपको आज के मॉक टेस्ट में मेरे 80 आए, आपको देखना ही नहीं मेरे 80 आए, आपको कभी ये जज ही नहीं करना कि मेरा लेवल 80 मार्क्स जितना है। अरे भाई आपका लेवल ज्यादा भी हो सकता है, अभी आप चीजों को नहीं परफॉर्म कर पा रहे हो, बस अभी आप लर्नर्स हैं, अभी आप सीख रहे हैं। आप ये क्यों नहीं मानते अपने आप को, क्यों फंसे जा रहे हो आप लोग मार्क्स में? मेरे मार्क्स पूछोगे, मेरे मार्क्स माइनस में आते हैं, मुझे पता है मेरे मार्क्स माइनस में आते थे, लेकिन मैंने देखे ही नहीं माइनस में आते थे। मैं ये देखता था कि यार ये आ क्यों रही है माइनस में, क्या करूं ऐसा जो प्लस में हो। जिस दिन एक मार्क्स बढ़ जाता था ना, उस दिन बहुत खुशी मिलती थी, ऐसा लगता था कि यार शायद आज कुछ पा लिया मैंने।
तो आप लोग जितने भी अभी एस्पिरेंट हैं, मॉक टेस्ट जो भी दे रहे हैं, वो लोग बिल्कुल भी फोकस ना करें। अगर आपको ये बात ध्यान नहीं रहती है तो आप इसको कहीं चिपका लें। आज तक आपको किसी ने कही ये बात कि आप मार्क्स पे फोकस ना करो? नहीं कही आपको किसी ने। मैं कह रहा हूँ आप फोकस मत करो, आप करके देखो 15 दिन आप बिना मार्क्स पे फोकस किए इंप्रूवमेंट पे आप 15 दिन काम करो। जिसके 60 आ रहे हैं अगर 80 ना हो जाए तो कहना, जिसके 90 आ रहे हैं 120 ना हो जाए तो, लेकिन आपको ईमानदारी से काम करना पड़ेगा। हमें नहीं पता और कौन क्या कर रहा है, हमें खुद से ईमानदार रहना कि हम क्या कर रहे हैं बस। हमें फर्क नहीं पड़ता किसके 180 आ रहे 182 आ रहे हैं, हमें उसके मार्क्स से लेना क्या, उसके 180 आ रहे 182 आ रहे, अरे हमारे कैसे आएंगे, हमारे आने से मेरा सिलेक्शन होगा ना, उसके आने से मेरा सिलेक्शन थोड़ी होगा। ये सब चीजें, चालाक बनो, चतुर बनो, मैं हमेशा कहता हूँ मजबूर नहीं मजबूत बनो, मजबूत। अपने आप को हर कंडीशन में ढालना सीखो, चलना सीखो, तभी तो कुछ चलना आएगा जीवन में। कब तक मजबूरियां बताते रहोगे, सर मेरी इंग्लिश कमजोर है, सर मेरा मैथ कमजोर है, सर मेरा एडवांस इंप्रूव नहीं हो रहा है, सर मेरे मॉक में मार्क्स कम आ रहे हैं। भाई मजबूरी कोई सुनने वाला नहीं है आपकी। आज स्ट्रगल फेस में आपकी कोई सुनने वाला नहीं है, ना कोई एक्सक्यूजेस आपके कोई सुनेगा कि मेरा इंग्लिश की वजह से सिलेक्शन नहीं हुआ, मेरा मैथ की वजह से, ये कोई जानता ही नहीं इस बात को क्यों नहीं हुआ। यहाँ सब चमत्कार को नमस्कार करते हैं, सीधी बात है। तो बिना एक्सक्यूजेस के हर चीज हमें भी पता है कि अगर मेरी इंग्लिश वीक है तो इम्प्रूव करने से। भाई मैं इंग्लिश में जीरो था बिल्कुल, शाम का टाइम हो रहा है, मैं बिल्कुल झूठ नहीं बोल रहा 1% भी, मैं इंग्लिश में जीरो था, मुझे डर लगता था इंग्लिश से। लेकिन मैंने सिर्फ अपने माइंड में ये सोच लिया था कि इतना ही तो हो सकता है कि इंग्लिश समझ नहीं आएगी, लेकिन मैं इंग्लिश पढ़ूंगा। मेरी इंग्लिश समझ नहीं आएगी लेकिन मैं इंग्लिश पढ़ूंगा। कब तक समझ में नहीं आएगी? 6 महीने समझ नहीं आएगी, 1 साल समझ में नहीं आएगी, 2 साल समझ में नहीं आएगी, 3 साल नहीं समझ आएगी, 5वें साल में तो समझ आएगी। इतना डेडिकेशन लेके मैं इंग्लिश को सीखने चला था, समझे? चीजें बदलती हैं अगर आप बदलना चाहते हैं तब। अगर इरादा मजबूत होगा ना तो चीजें वैसे ही पीछे छोड़ देती हैं अपने आप ही। तो नॉर्मल बात मैं यही कहना चाह रहा हूँ कि आप लोग अपनी स्टडी पे फोकस करो, कोई तरीका नहीं है और से आगे निकलने का, यही चीजें आपको औरों से आगे लेके जाएगी।
और जैसे आप लोग कर रहे हैं ऐसे करते रहो। अपने मन को गाइड करना भी बहुत ज़रूरी है। मन भी हमें कई बार डिस्टरबेंस क्रिएट कर देता है, ये भी हमें डिस्टर्ब करने लगता है, बीच बीच में सेल्फ डाउट आने लगता है कि पता नहीं होगा या नहीं होगा, मेरी तो इंग्लिश कमज़ोर है, पता नहीं होगा, अभी तो दिन कम रह गए, अभी तो ज़्यादा रह गए। मैंने यही कहा था कि जिस दिन तक आपका एग्जाम है ना, जैसे आप टारगेट के साथ स्टडी कर रहे थे ना, उसी टारगेट के साथ स्टडी करते रहो। और आपका जिस दिन एग्जाम आएगा उसको मॉक टेस्ट समझ के दे के आ जाना। जैसे घर पे मॉक टेस्ट डेली लगा रहे हो ना, ऐसे ही बस उस मॉक टेस्ट को घर लगा, मतलब उसको भी ऐसे जाके लगा आना। बस ये है कि वो डेली आप घर पे लगाते थे वो थोड़ा दूर हो जाएगा, बस इतना। लेकिन जिस दिन तक एग्जाम है उस दिन तक का टारगेट आपकी डायरी में लिखा होना चाहिए, बिना कुछ सोचे कि अब 15 दिन रह गए, अब 8 दिन रह गए, इस बिना प्रेशर के स्टडी करो आप। ये तो सब लोग कर रहे हैं ना, प्रेशर तो लोग 1 महीने से ले रहे हैं, प्रेशर तो लोग 2 महीने से ले रहे हैं। अगर आप भी लोगे तो उनमें और आप में क्या फर्क रहेगा? हाँ माना, मैं मानता हूँ 1% 2% प्रेशर रहेगा कि एग्जाम है, क्या होगा क्या नहीं होगा, एक सस्पेंस दिमाग में रहता है, पर उसको इतना हावी ना होने दो कि वो आपको स्टडी डाउन कर दे, आपका लेवल ही डाउन कर दे, ये गड़बड़ हो जाएगा। ठीक है।
ठीक। और एक एक चीज़ और पूछना था कि जैसे आप कह रहे हैं कि सेक्शनल मॉक टेस्ट लगाना चाहिए ऐसे करके, तो मैं सेक्शनल मॉक लगाऊं कि फुल मॉक लगाऊं अभी?
अगर जिस भी सेक्शन में मार्क्स कम आ रहे हैं तो सेक्शन लगाओ।
जैसे मेरा क्या है, इंग्लिश में ज़्यादा टाइम नहीं लेता है और रीजनिंग में और गणित के लिए उसी वजह से समय नहीं बच पाता, मतलब लास्ट 20 मिनट ही बच पाते हैं गणित के लिए, और उसमें भी कुछ क्वेश्चन बच जाते हैं गणित के, वो भी सरल सरल जो बन जाएगा, लेकिन वो टाइम की वजह से वो छूट जाता है।
अच्छा,
हाँ।
तो अभी उसको ही फोकस करो, सेक्शनल लगाओ एक दो,
क्या रीजनिंग में कई बार 20 से भी ज्यादा मिनट चला जाता है रीजनिंग में।
और 20 से ज़्यादा मिनट जा रहे रीजनिंग में।
हाँ, कई बार तो 21 22 भी चला जाता है।
हाँ तो रीजनिंग का सेक्शनल लगाओ और कोशिश करो कि 15 मिनट में कंप्लीट हो वो, 15 नहीं तो 17 18 ऐसा।
हाँ। और ठीक है, और इंग्लिश इंग्लिश के लिए कैसे मतलब जैसे,
थोड़ा स्पीड बढ़ाओ, देखो कि मतलब ऐसे तो कोई क्वेश्चन नहीं है, एवरेज टाइम भी चेक कर लिया करो कि औरों से एवरेज टाइम मुझे कितना लग रहा है। ऐसा तो नहीं है कि 1 मिनट के क्वेश्चन को मैं 2 मिनट में कर रहा हूँ।
हाँ,
देखो समय कम है तो सेकंड भी इंपॉर्टेंट है, मिनट तो बहुत ज्यादा हो जाते हैं, सेकंड भी इंपॉर्टेंट है।
इंग्लिश में क्या है मेरा- हाँ हाँ, इंग्लिश में थोड़ा समझ, जैसे इंग्लिश में जैसे ही पढ़ता हूँ तो मतलब शुरू में समझ नहीं आता है, फिर उसको दोबारा दोबारा पढ़ना पड़ता है मेरे को समझने के लिए।
वो चीज पे भी ध्यान दिया करो। अभी अंडरस्टैंडिंग नहीं है, इस वजह से ऐसा हो रहा है।
इसे क्योंकि मैं हिंदी मीडियम से हूँ ना।
उसके लिए आपको डेली रीडिंग करनी पड़ेगी, अलग से, अलग से रीडिंग करनी पड़ेगी डेली। अगर आपको लगता है कि मेरी रीडिंग ठीक है, मैं समझ पाता हूँ और अभी थोड़ा समय लग रहा है, तो उसके लिए आप अलग से कोई पैसेज पढ़ा करो डेली, या कोई स्टोरी वगैरह पढ़ा करो। ये सिर्फ नॉर्मल ये छोटी छोटी बातें जो आप लोगों के साथ हो रही है ना, ये चीजों को कम प्रैक्टिस करने की वजह से हो रही है। जैसे मान लिया रीडिंग की चीजों को लेट समझ पाना, एक बार में समझ ना आना, तो यानी अभी रीडिंग पे उतना कमांड है ही नहीं आपकी, इसलिए आप लेट समझ पा रहे हो।
हाँ।
आपको मतलब देखो, रीडिंग करने से क्या होगा, रीडिंग करने से ये होगा कि आपकी थोड़ी माइंड की कैपेसिटी तेज होगी।
हाँ।
आपको ये लगेगा कि यार मैं इस पैसेज को पढ़ने में पहले 20 मिनट ले रहा था, लेकिन जब आपको हैबिट डेवलप हो जाएगी करते करते, तो वही 20 मिनट का पैसेज आप 10 मिनट में पढ़ने लग जाओगे।
हाँ। हाँ।
यानी इतनी कैपेसिटी आपकी बढ़ जाएगी कि 20 मिनट की बजाय आप 10 मिनट में उसको समझना स्टार्ट कर दोगे। फिर भी आप पढ़े जा रहे हो, पढ़े जा रहे हो, पढ़े जा रहे हो, तो वही 20 मिनट वाला 5 मिनट में आ जाएगा।
ठीक।
और यही चाहिए,
ठीक है।
यही चाहिए। क्योंकि ये क्यों चाहिए, क्योंकि आपको औरों से आगे निकलना है, तो आपको जो लोग 20 मिनट में करेंगे वो आपको 5 मिनट में करके दिखाना होगा, तभी तो आप औरों से बेहतर करोगे।
ठीक। ठीक। ठीक है।
ये चीज बस ये है कि अगर आपको इंग्लिश पे कमांड करनी है तो आप कंटिन्यू रहें, मतलब कंटिन्यू रीडिंग करें। जितना रीडिंग उतनी अंडरस्टैंडिंग होगी।
और
और रीडिंग करने से सिर्फ एक चीज इंप्रूव नहीं हो रही, ग्रामर इंप्रूव होगी आपकी, वोकेबलरी इंप्रूव होगी, पैसेज आपके, और ये क्या नाम, क्लोज टेस्ट, PQRS, सब चीज तो समाप्त है उसमें रीडिंग में। ठीक है जी।
और सर एक एक और पूछना था, लास्ट क्वेश्चन।
हम्म।
तो मतलब जैसे मैं पढ़ने के लिए तो दिन भर पढ़ता हूँ, लेकिन मतलब अंदर से ये नहीं आता है कि आज मैं दिन मतलब अच्छा से पढ़ाई किया हूँ ऐसे करके, आज मतलब आत्मसंतुष्टि नहीं होता है हमें।
आत्मसंतुष्टि इसलिए नहीं होता, आप टारगेट से पढ़ रहे हैं बना के टारगेट।
टारगेट तो बनाया हूँ लेकिन उसको पूरा नहीं कर पाता हूँ मैं।
हाँ, इसलिए तो आत्मसंतुष्टि नहीं होती। जिस दिन वो पूरा होगा उस दिन का देखना रिएक्शन क्या रहेगा, खुशी मिलेगी आपको।
हाँ, तो वही वही पूरा नहीं हो पाता है।
आप एक दिन छोटा टारगेट बनाओ और उसको अचीव करो, यानी कंप्लीट करना है आज। छोटा बनाया और कंप्लीट किया, उस दिन देखना सेटिस्फेक्शन अलग रहेगा आपका।
हाँ।
जिस दिन आप बड़ा सेट कर लो कंप्लीट नहीं कर पाओगे, उस दिन का सेटिस्फेक्शन देखना अलग रहेगा।
हाँ।
और लगातार अगर नहीं कर पा रहे हो, 10 दिन 8 दिन 20 दिन हो गए, तो और डाउन होते चले जाओगे।
हम्म।
आपको लगने लगेगा यार मैं इतना पढ़ भी रहा हूँ और कुछ हो तो पा नहीं रहा, मैं पूरा ही नहीं कर पा रहा हूँ।
हम्म,
ऐसा।
हाँ।
तो बस यही है, आपको ना उतना ही करना है जितना हो पाए, और ग्रेजुअली इंप्रूव करो ना। जब आपको लगे कि यार आज मैंने इतना कर लिया और मैं कर सकता था, ठीक है ना। देखो एकदम से ज्यादा खाना, आज मान लें मुझे कोई कहे कि मुझे 8 घंटे स्टडी करनी है, आज मेरा पहला दिन है, और कोई मुझे कहे कि 8 घंटे स्टडी करनी है, तो मैं जी जान जोर लगा के 8 घंटे कर लूंगा, पर लेकिन ये 8 घंटे मैं डेली नहीं कर पाऊंगा।
यस।
लेकिन हाँ, अगर कोई मुझे कहे कि आज आधा घंटे करनी है, कल 40 मिनट करनी है, परसों 45 मिनट करनी है, फिर 1 घंटा करनी है, फिर 3 घंटे करनी है, फिर 4 घंटे करनी है, अगर मैं ऐसे करूंगा ना तो शायद मैं 10 घंटे नहीं 20 घंटे भी स्टडी कर सकता हूँ, मैं 12 घंटे भी स्टडी कर सकता हूँ। तो स्टार्ट कहाँ से करना होता है? छोटे से स्टार्ट करना होता है। और हम लोग क्या सोचते हैं, हम लोग ये सोचते हैं कि एकदम बड़े से स्टार्ट करेंगे। मन में जिस दिन डेडिकेशन पावरफुल ज्यादा आ जाएगा, लगेगा आज 8 घंटे पढ़ेंगे, आज 10 घंटे पढ़ेंगे, पता चला आज तो पढ़ लिए, कल भी पढ़ लिए, परसों हवा फिस हो गई, परसों मन ही नहीं कर रहा है पढ़ने का, पता चला नींद ही इतनी आ गई, इतना जग लिए, 2 दिन इतनी ताकत लगा ली, अब 8 दिन हिम्मत ही कमजोर होगी।
हम्म।
वो नहीं करना है, छोटे टारगेट अचीव करना है। हाँ, अगर 1-2 टारगेट रह भी जाता है किसी वजह से, कोई काम भी हो जाता है, बाहर जाना भी पड़ जाता है, गेस्ट वगैरह भी आ जाते हैं, तो उसको नेक्स्ट डे फर्स्ट, मतलब शुरुआत ही उसी टारगेट से करो। अगर आज पूरे दिन में रीजनिंग नहीं हो पाई तो रीजनिंग को कल फर्स्ट डे में सबसे पहले रीजनिंग ही करो,
ठीक। ठीक।
ऐसा। ठीक है जी,
ठीक है। Thank you sir.
I hope आप समझ पाए होंगे। Thank you.
Thank you sir.
हाँ जी, किसी और का डाउट है कुछ? मन में संशय, दुविधा? वैसे तो आप लोग इंटेलिजेंट हो गए अब तो आप किसी और को समझा देते होंगे, है ना? एग्जाम तो सभी लोग दे रहे हैं ना, ऐसा तो कोई नहीं है कि अभी सोच रहा है कि दे लेंगे। और किसी को तो कुछ पूछना नहीं। चलिए फिर अभी आज कोई इतने डाउट है ही नहीं, सेशन एंड he कर देते हैं फिर। और क्या, मैं तो ले लिया था आज सेशन, सोच रहा था कि थोड़ा समय था, आप लोगों के डाउट क्लियर कर देता हूँ वैसे, लेकिन मैं आज थोड़ा थका हुआ हूँ, लेकिन फिर भी मुझे लगा शायद कोई ग्रुप में बोल रहा था कि सर थोड़ा डिमोटिवेशन चल रहा है आजकल, नहीं समझ आ रहा है और स्टडी डाउन चल रही है, तो सोचा चलो थोड़ा देर आप लोगों से बात कर लेते हैं।
लेकिन शायद अनिल कुमार जी का ये शायद था डाउट, उन्होंने 25 डेज चैलेंज में मेरे से पूछा था ये @ करके। हाँ, अनिल का ही था। उन्होंने बोला था कि एक बार live session हो जाए भाई, आजकल मन बड़ा विचलित हो रहा है भाई, टेस्ट देने का मन नहीं कर रहा है, सीरियसनेस ना बन पा रही, ऐसा कुछ करके पूछा था। अभी कोई कुछ पूछना चाहता है? इंस्पेक्टर सुरेश, एमेच्योर लर्नर, और ये भाई क्या लिखा हुआ है, ये कौन सी भाषा है भाई? काला भित्ति, अवेलेबल आफ्टर 5 PM only. अच्छा जी, ऐसा क्या। चलो, और हाँ, पढ़ते रहो, स्टडी करते रहो, और थोड़ा टाइपिंग वगैरह पे भी ध्यान दे लिया करो, थोड़ा टाइपिंग का भी समय निकाल लिया करो, 10-20 मिनट टाइपिंग भी कर लिया करो ज़रूर से ज़रूर। और सारे words alphabetical, short, small, shift के साथ दबाना, सब फंक्शन चीज़ वगैरह सारी चीज़ सीख लो, ये काम आएंगे आपके, ठीक है। और MS word वगैरह का भी थोड़ा नॉलेज रखो, क्योंकि ये सब कंप्यूटर में भी आपके काम आएगा। जो आप कंप्यूटर का पेपर दोगे उसमें भी MS word, Excel, ये सारी चीज़ें काम आएंगी। तो जिनको बेसिक्स वगैरह नहीं आता है तो अब तो शायद सीख नहीं सकते, पर हाँ, लेकिन जो पढ़ रहे थे वो पढ़ लो और नॉलेज ज़रूर रखो, ध्यान रखो, बिना कंप्यूटर क्वालिफाई करे नहीं सिलेक्शन होगा आपका। तो कंप्यूटर पे फोकस करना है, टाइपिंग आप करते रहिए और थोड़ा नॉलेज रखिए। सबके पास लैपटॉप वगैरह है, अपने आप भी आप बहुत सारी चीज़ें सीख सकते हैं, ठीक है। सीखने वाला चाहिए, आजकल कंटेंट की कमियां नहीं है, ठीक है, और अपना सीखते रहिए। दूसरी बात, टाइपिंग का हो गया, कंप्यूटर पे फोकस करना है और मॉक्स वगैरह लगाते रहिए। जितने भी अभी मार्क्स चल रहे हैं उनको सोचकर अपने आप को जज बिल्कुल नहीं करना, मेरे मार्क्स इतने आ रहे हैं तो शायद मैं इतने ही लायक हूँ अभी, या मेरी तैयारी इतनी हुई है, ऐसा बिल्कुल नहीं है, ठीक है। वो डिपेंड करता है, हर बार मॉक टेस्ट आप कैसा लगा रहे हैं, वो किस लेवल का था, वो सब चीज़ें डिपेंड करती है। उस चीज़ से आप अपने आप को बिल्कुल भी कंपैरिजन ना करें और अपना डेली डेली स्टडी करते रहें। और ये बिल्कुल मत सोचें कि अब कम कम समय रह गया है, अब क्या हो सकता है, नहीं। आपको मैं बार बार यही बात कहता हूँ, ये सोचना ही नहीं है कि मैं कहता हूँ कि 2 दिन भी रह गया ना, तो आप ये बिल्कुल मत सोचो कि 2 दिन में क्या हो सकता है, आप ये सोचो कि आज क्या हो सकता है, कल का कल सोच लेंगे बाद में। हमें आज का सोचना, हमें नहीं सोचना आज से 15 दिन बाद क्या होगा, हमें नहीं सोचना आज से 8 दिन बाद क्या होगा, हमें ये सोचना कि आज मैं क्या कर सकता हूँ।
बात खत्म। टारगेट बनाओ, अपनी डायरी में लिखो, 25 डेज चैलेंज में डेली टारगेट करते रहो ईमानदारी के साथ। डेली मॉक टेस्ट जो मैं अल्टरनेट डेज पे देता हूँ वो भी, और अपनी तरफ से भी जहाँ भी आपको कमियाँ लगती हैं सेक्शन लगाया करो। फुल लगाना चाहते हो तो फुल लगाया करो, लाइव लगाना चाहते हो तो लाइव लगाओ। जहाँ से आपको खुशी मिले, जहाँ से आपको अच्छा लगे, वहाँ से आपको करते रहना है हर हाल, ठीक है। ईमानदारी से लगे रहोगे, ईमानदारी से भगवान आपको जहाँ आप जाना चाहते हैं वहाँ पहुँचा देगा। लेकिन वक्त जरूर लगता है वक्त को बदलने में, बस ये बात भी ध्यान रखना, ठीक है। जब वक्त बदलने का आएगा, वक्त अपने आप बदल जाएगा। बस उस वक्त तक हमें पेशेंस के साथ आगे बढ़ना है और अपनी स्टडी पे फोकस हर हाल में करना है। ना तो लोग आपके हिसाब से होंगे, ना समय आपके हिसाब से, लेकिन आपको फिर भी चलना होगा। यही तो परीक्षा है। आप क्या मानते हैं, एग्जाम क्रैक करना ही परीक्षा होती है? नहीं, ये भी तो ऑब्स्टेकल्स हैं लाइफ में। मेरा इंग्लिश इंप्रूव नहीं है, कैसे करूँ, इंग्लिश दिक्कत बन रही है, मैथ दिक्कत बन रही है, घर वाले बार बार टोंट कस रहे हैं, वो पड़ोसी कस रहे हैं, रिश्तेदार कस रहे हैं, ये भी तो प्रॉब्लम्स हैं। इनको तो आपको सीख कर मजबूत बनना है, समझे? तो कोई दिक्कत नहीं है, भगवान हमारा साथी है, डरने की क्या बात है, ईश्वर अपने साथ है, सदा सफलता साथ हमारे हाथ में उसके हाथ है, ठीक है। भगवान को सौंप कर सब कुछ कि जो होगा अच्छा होगा, सब अच्छा होगा। खुद पर भरोसा, भगवान पे भरोसा और खुद से प्रेम और अपनी स्टडी पे फोकस, इससे अलावा और कुछ नहीं होना चाहिए जीवन में, ठीक है। जहाँ से समय बच सके वहाँ से समय बचाओ और अपनी स्टडी में लगाओ, ठीक है। और बाकी आज थोड़ा सा बातचीत करनी थी, इसलिए मैंने live session रखा। जितने लोग जुड़े उनका भी धन्यवाद, जो लोग सुन रहे हैं उनका भी धन्यवाद, जो बाद में सुनेंगे उनका भी धन्यवाद, ठीक है। और बस अभी किसी का लास्ट डाउट है तो पूछ सकते हैं, फिर live session एंड करते हैं। मैं भी थक गया हूँ, थोड़ा रेस्ट करना मुझे, ठीक है। पूछना चाहता है कोई? चलो कोई बात। Okay, thank you, good night, take care.